तो गाइज़, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने laptop, HP के laptop की जेन्युइन recovery कहां से Download कर सकते हैं और वो भी फ्री में, बिना किसी चार्ज के। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करने से पहले स्वागत है आपका मेरे YouTube channel we are technical में। तो गाइज़, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब मेन मेन रीजंस देख लेते हैं कि किस वजह से आपको recovery करना पड़ सकता है। स्लो परफॉर्मेंस इशू आपके laptop या PC में, विंडोज़ करप्ट हो गया है या वायरस अटैक हुआ है या फिर हार्ड डिस्क चेंज हुआ है या आपने अपग्रेड किया है, एसएसडी लगाया है, तो बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। अगर आपका PC में स्लो परफॉर्मेंस इशू है और उसमें HP recovery के नाम से डी ड्राइव बना हुआ है तो उसको आप एफ इलेवन प्रेस करके रन कर सकते हैं। सिस्टम को रिस्टार्ट करना है उस केस में एफ इलेवन प्रेस करते रहना है और आपका recovery जो है टूल है वो रन हो जाएगा। इनबिल्ट recovery चलेगी, कोई पेन ड्राइव लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये HP recovery ई पार्टीशन दिखा रहा है, ये मैंने पेन ड्राइव लगाई हुई है जो ऑलरेडी recovery बनी हुई है। Recovery करने recovery पेन ड्राइव बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक वर्किंग PC में जिसमें ऑलरेडी एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन लगा हुआ है, चाहे वो आपका ये वाला PC हो जिसमें आप करना चाहते हैं या फिर कोई दूसरा PC है, उसके माइक्रोसॉफ्ट प्ले स्टोर में जाना है और आपको HP cloud recovery को सर्च करना है। पहला ही देख सकते हैं आप, पहला ही जो एप्लीकेशन है HP cloud recovery ये आ गया है। इसको हमारे को कर देना है इंस्टॉल। इंस्टॉल ये हो रहा है। एक चीज़ का और ध्यान रखना है आपको, जब ये इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल होने के बाद यहीं से इसको ओपन नहीं करना है क्योंकि इसको एडमिनिस्ट्रेटर का राइट चाहिएगा। मैं चेक करा देता हूँ आपको। यहीं से ओपन करने पे देखिए आ रहा है कि the programs required administrator privileges. तो इसको हमारे को क्या करना है, अभी हमारे को इंस्टॉल्ड प्रोग्राम्स में जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो HP cloud recovery है, राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर हमारे को करना है। नेक्स्ट हमारे को इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख सकते हो मिनिमम थर्टी टू जी बी का पेन ड्राइव आपको चाहिएगा HP recovery बनाने के लिए। अपने laptop का जेन्युइन HP recovery बनाने के लिए आपको मिनिमम थर्टी टू जी बी का ब्लैंक पेन ड्राइव आपको चाहिएगा। नेक्स्ट किया हमने, पेन ड्राइव लगा देना है इस टाइम पे।
उसके बाद आपका पेन ड्राइव चेक हो रहा है, इस पे लिखा आप देख सकते हैं do not restart, turn off और डिस्कनेक्ट द पावर कॉर्ड। यहाँ पे आप कर सकते हो इसको यस या नो। मैं यहाँ पे नो सिलेक्ट करके कर देता हूँ नेक्स्ट। ये सबसे ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे जो ये cloud recovery टूल है ऑटोमेटिक एक प्रोडक्ट नंबर उठाएगा, ये आपके laptop या PC का होगा। अगर ये करेक्ट दिखा रहा है तो आपको नेक्स्ट करना है, अगर ये इनकरेक्ट दिखा रहा है तो आपको चेंज करना होगा। तो प्रोडक्ट नंबर आपके PC का आपको यहाँ पे एंटर करना है और प्रोडक्ट नंबर कहाँ पे लिखा होगा, आपके PC या laptop के सीरियल नंबर के जस्ट पास में एक प्रोडक्ट नंबर लिखा होगा जिसके लास्ट में हैश ए सी जे लगा होगा, तो वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। और ये कोई और प्रोडक्ट नंबर ऑटोमेटिकली क्यों पिक कर लेता है, क्योंकि हम HP recovery tool को किसी और सिस्टम पे रन कर रहे हैं, किसी और सिस्टम की recovery बनाने के लिए। तो ये तो करंट PC का उठाएगा ना, जो आपका करंट PC है जिस पे हम recovery download, जिसके थ्रू हम recovery download कर रहे हैं, ये तो उसकी डिटेल उठाने की कोशिश करेगा, लेकिन हमें तो किसी और PC के लिए करना है। तो देखिए मैंने एग्जैक्ट प्रोडक्ट आईडी डाल दी है, प्रोडक्ट नंबर डाल दिया है, प्रोडक्ट आईडी जिसके लास्ट में हैश ए सी जे था, और ये प्रोडक्ट आईडी के हिसाब से इसने बता दिया कि इसमें genuine operating system pre installed, factory से इंस्टॉल्ड कौन सा आया था। अभी मेरे को कर देना है इसको नेक्स्ट। पेन ड्राइव हमारी ऑलरेडी लगी हुई है। अभी ये देखिए यहाँ से हमारे को सिलेक्ट करनी है पेन ड्राइव, उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद ये बोल रहा है कि यू हैव सिलेक्टेड ये ये पेन ड्राइव, तो ये फॉर्मेट करेगा इसको। हमने नेक्स्ट कर दिया, तो अभी ये आपकी पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर देगा पहली चीज़, और उसका फाइल सिस्टम जो होगा उसको सेट करेगा। उसके बाद उसमें आपका recovery download होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी पार्टीशनिंग द ड्राइव दिखा रहा है, इसका मतलब फॉर्मेट करके पार्टीशन क्रिएट करेगा। आप देख सकते हैं recovery download होना स्टार्ट हो गई है। जेन्युइन recovery आपके laptop की HP cloud से download होना स्टार्ट हो गई है।
अभी हमें वेट करना पड़ेगा, तो मुझे वीडियो को करना पड़ेगा स्किप, क्योंकि इसमें आपका एक घंटा या डेढ़ घंटे तक भी ले सकता है। ये आपके इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड पे डिपेंड करता है कि ये कितनी देर में डाउनलोड होगा। हमारे पास जिस PC में, जिस सिस्टम पे अभी ये मैंने लगा रखा है, यहाँ पे 200 एम बी पी एस का एम बी पी एस का प्लान है। तो आप देख सकते हो कि जिस स्पीड से ये डाउनलोड हो रहा है। तो कुछ लोगों का क्वेश्चन हो सकता है कि कितना डाटा कंज्यूम कर सकता है जिनके पास ब्रॉडबैंड नहीं है। तो ऑब्वियसली अट्ठाईस, सॉरी, बत्तीस जी बी की पेन ड्राइव है, तो ये बत्तीस जी बी से तो कम ही लेगा। 20 से 22 मिनट का वीडियो मैंने काट दिया है, इसलिए आपको एकदम से ये प्रोग्रेस हो, कंप्लीट दिखा रहा है। बीच का 20 से 22 मिनट मैंने इसलिए काट दिया ताकि वीडियो का साइज़ ज़्यादा ना बढ़ सके और आपके पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा आपको जा सके। तो आपको वेट करना है, जस्ट कुछ नहीं करना। मैं आपको मेन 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 जो डिटेल्स है वो दिखा रहा हूँ। डाउनलोड हो चुकी है इमेज HP cloud से, अब एक्सट्रैक्ट होगी आपकी पेन ड्राइव के अंदर। इसमें भी टाइम लगेगा, तो इसको भी वीडियो को मैं कर देता हूँ स्किप। अब जब तक ये एक्सट्रैक्टिंग प्रोसेस चलेगा तब तक आपको आपके सिस्टम को जिस पे आप ये भी कर रहे हैं आपको बंद नहीं करना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या है कि आपको इसके डिस्प्ले पे भी, क्योंकि आप एक जगह आप इसका वेट हो सकता ना भी करें, अपने काम में लग जाएं, तो आप कोशिश करें कि इसके डिस्प्ले की सेटिंग में जाके आप इसका पावर सेविंग मोड है या स्टैंड बाय मोड है उसको हटा दें। ऐसा ना हो कि ये चलते चलते आपका PC स्टैंड बाय पे चला जाए या आपका पावर सेविंग मोड पे चला जाए, जिसकी वजह से आपकी कोई फ़ाइल जो है वो इंटरप्ट हो जाए। तो एक्सट्रैक्टिंग प्रोसेस भी हो चुका है हंड्रेड परसेंट। तो गाइज़ हंड्रेड परसेंट होने के बाद फिनिश का ऑप्शन आएगा। फिनिश करने के बाद पेन ड्राइव को निकालना है और उस laptop या PC में लगाना है जिसमें recovery हमको करनी है। लगाने के बाद जैसे ही आप laptop या PC ऑन करेंगे तो आपको एफ नाइन प्रेस करना है। एफ नाइन प्रेस करते रहिए, बूट ऑप्शन आ जाएगा, उसमें आपकी पेन ड्राइव शो हो जाएगी। पेन ड्राइव शो होने के बाद आपको करना है उस पर एंटर, तो आपकी पेन ड्राइव से वो हो जाएगा बूट और इस तरह का आपका मोड आ जाएगा। क्योंकि इस laptop में already first boot device pen drive है, इसीलिए इसमें कोई ऑप्शन सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब ये ऑप्शन है फाइल बैकअप का। अगर आप अपने laptop का फाइल बैकअप करना चाहते हैं, मान लीजिए आपका विंडोज़ करप्ट हो गया है लेकिन आपका डाटा तो है ना उसमें, अगर उसको आप बैकअप करना चाहते हैं तो फाइल बैकअप पे जाके यहाँ पे दो ऑप्शन दिखा रहा है, ऑटो सिलेक्शन दूसरा है यूज़र सिलेक्शन। ऑटो सिलेक्शन में ऑटोमेटिक आपका डाटा सिलेक्ट करेगा, यूज़र सिलेक्शन में जो डाटा आप चाहते हैं वो करेगा। चलिए मैं यूज़र सिलेक्शन करके दिखा देता हूँ। नेक्स्ट करना है हमारे को, what do you want to backup. अब ये पूछ रहा है बैकअप क्या करना है। देखिए इसमें आपकी दोनों ड्राइव दिखा गया है, सी ड्राइव भी डी ड्राइव भी। आपका डी में कोई डेटा है, ठीक है, कोई फोल्डर है, उसका आप बैकअप करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है। क्योंकि डी ड्राइव में कुछ पड़ा नहीं है इसलिए यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। चलिए मैं आपको सी का दिखा देता हूँ। देखिए सी ड्राइव में आपका इतना सारा डेटा, विंडोज़ के फोल्डर्स भी पड़े हैं, आप देख सकते हो। जैसे मान लीजिए आपको ये 1005 प्रिंटर का ये फुल सॉल्यूशन जो है 188 एम बी जो नीचे दिखा रहा है, इसका बैकअप करना है तो आपको कैसे करना पड़ेगा, उसको क्लिक करके नेक्स्ट करना पड़ेगा और वो आपकी पेन ड्राइव में सेव हो जाएगा। बट अभी हम क्या करेंगे, बैकअप करने के बाद बैक बैक करेंगे और हम कर देंगे फैक्ट्री reset. ये डाटा बैकअप करने के बाद का प्रोसेस है। इसमें आपका पूरा का पूरा डेटा रिमूव हो जाएगा, पार्टीशन भी होगा, सब कुछ होगा। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है the program restores the factory image to the hard disk. पहले recovery प्रिपरेशन होगा, उसके बाद फॉर्मेट होगा। फिर से पूछ रहा है ये बैकअप करना है या विदाउट बैकअप करना है। क्योंकि मैंने बैकअप का प्रोसेस आपको बता दिया है, अभी हमें करना है विदाउट। अभी reformatting the window partition of the hard drive, इसका मतलब आपकी जो हार्ड ड्राइव है उसके पार्टीशन क्रिएट हो रहे हैं। उसके बाद जो पेन ड्राइव के अंदर आपकी इमेज है, जो आपकी recovery है, वो आपके सिस्टम में रिस्टोर होगी। आप देख सकते हो रीफॉर्मेटिंग हो चुका है, अब रिस्टोर का प्रोसेस चल चुका है। तो अभी जो रिस्टोर का प्रोसेस है एस्टिमेट 12 मिनट्स दिखा रहा है। तो अभी अब जस्ट हमें करना है वेट, जब तक ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता है। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन का एक और प्रोसेस चलेगा, जिसका मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा कर देता हूँ स्किप। ये देखिए इस तरह का प्रोसेस आपका चलेगा। सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन दिखा रहा है, इसमें सारे सॉफ्टवेयर्स, एप्लीकेशंस वगैरह सब इंस्टॉल होंगे। ये सब इंस्टॉल होने के बाद उसके बाद आपसे बहुत बेसिक बेसिक डिटेल्स मांगी जाएंगी, जैसे कि PC का नाम, लैंग्वेज, रीजन, कीबोर्ड कौन सा, उसका लेआउट, तो इस तरह की डिटेल्स आपसे मांगी जाएंगी।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और recovery कंप्लीट होने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
वीडियो को शेयर करना ना भूलना। Thank you, bye bye.